भारत ने आज जमीन से हवा में मार करने वाले medium range surface to air missile का सफल परीक्षण किया है। M R S A M army missile system की missile का परीक्षण I T R Balasore में किया गया।
डीआरडीओ अधिकारी के अनुसार सिस्टम से निकली missile ने लंबी दूरी तय कर एक उच्च गति वाले हवाई लक्ष्य को एक बार में ही नष्ट किया है। MRSAM missile सिस्टम खराब मौसम में भी 70 किलोमीटर की रेंज में कई लक्ष्यों को एक साथ भेदने में पूरी तरह से सक्षम है। यह सिस्टम दुश्मनों के विरोधी लड़ाकू विमानों, हेलीकॉप्टरों, यूएवी और इसी तरह के अन्य सिस्टम को ध्वस्त करने में पूरी तरह से सक्षम है।
यह सिस्टम खराब मौसम में भी काम करता है। यह कई टेस्ट में साबित हो चुका है कि यह एक भरोसेमंद रक्षा प्रणाली है। MRSAM में एक command control system, tracking radar, missile और मोबाइल लॉन्चर सिस्टम होता है। बता दें कि इस missile सिस्टम को इजरायल के सहयोग से डीआरडीएल हैदराबाद और डीआरडीओ ने संयुक्त रूप से बनाया है। इस सिस्टम में एडवांस रडार, मोबाइल लॉन्चर के साथ कमांड एंड कंट्रोल सहित इंटरसेप्टर भी मौजूद है। जानकारी के अनुसार मध्यम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली medium range surface to air missile और MRSAM missile का वजन करीब 275 किलोग्राम होता है। इसकी लंबाई 4.5 मीटर और व्यास 0.45 मीटर होता है। यह missile पर 7 किलोग्राम वॉरहेड ले जाने में सक्षम होती है। दूसरे शब्दों में कहे तो इस पर 7 किलोग्राम वजह का हथियार लोड किया जा सकता है। यह missile लॉन्च होने के बाद कम धुआं छोड़ती है। इसकी रेंज में आने पर किसी प्लेन, ड्रोन या missile का बचना लगभग नामुमकिन हो जाता है।